Hello दोस्तों, welcome to zero I S. Zero IAS में आपका स्वागत है दोस्तों। जिस तरह से हम लोग prelims में जीएस का पोर्शन कंप्लीट कर रहे हैं, उसी तरह से धीरे धीरे हम लोग CSAT का भी पोर्शन कंप्लीट करेंगे, क्योंकि CSAT बहुत ज़रूरी है। prelims को अगर निकालना है तो आपको जीएस में तो कट ऑफ क्रॉस करना ही पड़ेगा, साथ ही साथ CSAT में जो क्वालिफाइंग मार्क्स है 66 मार्क्स, मतलब वन बाय थर्ड, वो आपको लाना पड़ेगा 200 में से, ठीक है। और उसके लिए ज़रूरी है कि आप CSAT को अच्छे से तैयारी करें, इसको मजाक में नहीं लेना है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे CSAT नहीं पढ़ते हैं, जीएस में तो पास हो जाते हैं लेकिन CSAT में फ़ेल कर जाते हैं, ठीक है। तो हमें कोई भी गलती नहीं करना है, हमें CSAT को अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। उसी सीरीज में हम लोग जो है prelims के लिए CSAT का कोर्स लेके आए हैं, ठीक है, जो फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल होगा और हम लोग बिल्कुल बेसिक से पढ़ेंगे और उसको एडवांस तक करेंगे, ठीक है। इस कोर्स को करने के बाद आपको prelims निकालने में कोई भी दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। आप CSAT में कभी भी फेल नहीं करेंगे, आसानी से आप CSAT में भी 100 प्लस मार्क्स ला सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगा, ठीक। ये आज हमारा क्लास नंबर 1 है, ठीक है। इस लेक्चर को प्रेजेंट कर रहा हूँ मैं दोस्तों, मेरा नाम राहुल बर्नवाल है, मैं ईपीएफओ में एक सिलेक्टेड ऑफिसर हूँ। साथ ही साथ मैंने यूपीएससी का मेंस 2020 में और यूपीपीसीएस का मेंस 2021 में दिया है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज हम लोग CSAT का क्लास नंबर 1। सबसे पहले हम CSAT का सिलेबस देखेंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग रेशियो एंड प्रोपोर्शन पहला टॉपिक स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। तो देखिए, आपको पता है कि CSAT में दोस्तों, जैसे हमारा जो prelims का पेपर है, ठीक है, इसमें एक जीएस का पोर्शन होता है और एक CSAT का पोर्शन होता है। CSAT का फुल फॉर्म है सिविल सर्विस, ठीक है, एप्टीट्यूड टेस्ट। इसमें आपका एप्टीट्यूड को टेस्ट किया जाता है, ठीक है। तो जीएस में कितने नंबर, 200 नंबर का होता है, ठीक है, और 100 क्वेश्चंस होते हैं। CSAT में मतलब जीएस में एक क्वेश्चन कितने नंबर का हो गया, कितने नंबर का हो गया, 2 नंबर का हो गया, ठीक है। तभी 100 क्वेश्चन इंटू 2 करेंगे तो 200 नंबर का आपका होता है। CSAT भी आपका 200 नंबर का होता है, लेकिन इसमें जो क्वेश्चंस होते हैं वो 80 क्वेश्चंस होते हैं, ठीक। मतलब एक क्वेश्चन CSAT में आपका 2.5 नंबर का रहता है, ठीक है। और नेगेटिव कितना होता है, अगर एक क्वेश्चन आप गलत करते हैं तो नेगेटिव मार्किंग कितना होगा, वन बाई थर्ड, मतलब two point five by three negative marking होता है एक क्वेश्चन गलत करने पे, ठीक। prelims अगर आपको निकालना है तो जीएस में आपको जो कट ऑफ अगर हम देख रहे हैं तो 90 से अगर 100 तक आपका मार्क्स आ रहा है जीएस में, ठीक है, तो आसानी से आप prelims में जीएस का कट ऑफ क्रॉस कर लेंगे। लेकिन अगर आपको CSAT में आपको साथ ही साथ क्वालिफाई करना पड़ेगा, और CSAT में क्वालिफाई मार्क्स कितना है, 1/3, ठीक है। 1/3 मतलब 200 में से अगर आपको 1/3 मार्क्स जब तक नहीं आएगा तब तक आप सी जीएस के पोर्शन में कितना भी नंबर ले आए कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इसीलिए हमें CSAT को भी क्वालिफाई करना ज़रूरी है। और क्वालिफाइंग मार्क्स कितना है, 200 का 1/3, मतलब 200 को 1/3 हो जाएगा 66 से 67 मार्क्स, ठीक है। मतलब समझ लीजिए 67 नंबर अगर आपका आ रहा है तब आपका CSAT qualify होगा, नहीं तो CSAT क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा, ठीक है। और आपको जीएस में कितना भी आप ले आइए, 200 में से 120 तक क्यों नहीं ले आइए, कोई मतलब नहीं रहता है, ठीक है। इसीलिए मैं ये कोर्स लेके आया हूँ, ठीक है। तो देखिए जो CSAT का हमारा सिलेबस है, यूपीएससी ने कुछ सिलेबस फिक्स नहीं किया है कि क्या-क्या पोर्शन है, लेकिन अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को हम देखते हैं, CSAT के PYQ को देखते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को, तो हमें पता चलता है कि CSAT में 3 पोर्शन से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। एक है आपका कंप्रीहेंशन से, मतलब पैसेज से, दूसरा क्वेश्चन पूछा जा रहा है रीजनिंग से, ठीक है, और तीसरा पूछा जा रहा है आपका मैथ से, ठीक है। ये 3 पोर्शन से क्वेश्चन पूछा जाता है। इसमें भी आपका 26-27 क्वेश्चन पूछा जाता है, इसमें भी 26-27 क्वेश्चन पूछा जाता है, और मैथ से भी 26 से 27 क्वेश्चन पूछा जाता है। और टोटल क्वेश्चन को हम मिला देंगे तो लगभग 80 क्वेश्चंस बनता है, ठीक है। समझ में आ रहा है। तो मैथ्स और अगर हम रीजनिंग का बात करें, कंप्रीहेंशन तो बहुत आसान है करना, इसको करने में उतना दिक्कत नहीं होता है। मेन जो बच्चों को दिक्कत हो रहा है वो मैथ्स और रीजनिंग में। कंप्रीहेंशन तो मैं आपको 5-10 क्लास लूँगा, उसको कंप्लीट अच्छे से करवा देंगे, ठीक है। पूरा CSAT का जो कोर्स है उसमें पूरा चीज़ करवाया जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको कहीं भी कुछ करने का ज़रूरत नहीं है। बस इस लेक्चर को देखते जाइए डेली बेसिस पे जब जब आएगा, और फिर क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करवाते रहेंगे, उसको करते रहिएगा, और सब चीज़ को ध्यान में रखना है आपको, बार बार रिवाइज करना है, ठीक है। तो जो हमारा मैथ और रीजनिंग का जो सिलेबस है उससे यूपीएससी क्या-क्या पूछता है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को अगर हम एनालिसिस करें तब, ठीक है। तो मैथ्स में जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है सबसे पहले आप वो नोट कर लीजिए कि क्या-क्या से क्वेश्चन पूछ रहा है। अगर इन क्वेश्चन टॉपिक को और इन अच्छे से आप कर लेते हैं तो आपको मैथ्स में जो 26 से 27 क्वेश्चन आता है आपको कुछ भी करने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले मैथ्स को कंप्लीट करेंगे पूरा, जितने भी टॉपिक्स प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आए हैं उन टॉपिक्स को, उसके बाद हम रीजनिंग स्टार्ट करेंगे और फिर हम लास्ट में कंप्रीहेंशन स्टार्ट करेंगे, ठीक है। ये जो कंप्लीट कोर्स है ये आपका 2 से 3 महीना में कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। मतलब समझ लो कि जनवरी तक पूरा आपका CSAT complete हो जाएगा, कुछ भी आपको करने का ज़रूरत नहीं है। समझ में आ रहा है। तो इधर आपका जीएस कंप्लीट हो रहा है धीरे धीरे, और जनवरी तक आपका जीएस भी कंप्लीट हो जाएगा और CSAT भी। फिर हम लोग जनवरी से रगड़ के पूरा सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन लगाते रहेंगे टेस्ट प्रैक्टिस करते रहेंगे, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले मैथ्स में जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जिससे क्वेश्चन यूपीएससी पूछ रहा है वो आप नोट कीजिए। तो मैथ्स के जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स को अगर आप देखेंगे, ठीक है, तो टोटल सोलह टॉपिक है मैथ्स से। कितने टॉपिक है? सोलह टॉपिक, जिसे यूपीएससी क्वेश्चन पूछ रहा है। इन अगर सोलह टॉपिक्स को अगर आप कर लेते हैं तो मैथ्स में जो पच्चीस, छब्बीस से सत्ताईस क्वेश्चन आपका पूछ रहा है हर साल, इसमें आसानी से आप मोर देन ट्वेंटी क्वेश्चन कर लेंगे, ठीक है, मोर देन ट्वेंटी क्वेश्चन आप कर लेंगे, ठीक है। और अगर और अच्छे से कर लेंगे तो आसानी से पच्चीस क्वेश्चन तक भी कर सकते हैं। लेकिन हमारा टारगेट है कि मैथ्स पे आप बीस से ऊपर क्वेश्चन कर लीजिए, पंद्रह से बीस क्वेश्चन। उसी तरह कंप्रीहेंशन में भी आप पंद्रह बीस क्वेश्चन कर लीजिए और रीजनिंग में भी आप पंद्रह बीस क्वेश्चन कर लीजिए। तो आसानी से आप जो है एक सौ से एक सौ बीस नंबर आपका सी सेट में आ जाएगा। और आपको लाना कितना है सी सेट में? सी सेट में आपको छियासठ से सड़सठ नंबर ही लाना है, तो आप उससे पचास साठ नंबर एक्स्ट्रा ले आएंगे अगर अच्छे से जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसको कर लेते हैं तो, ठीक है। तो मैथ्स के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, टोटल कितना है मैथ्स का टॉपिक? सोलह, ठीक है, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देख के हमने बनाया है। तो पहला जो टॉपिक है वो आपका है रेशियो एंड प्रपोर्शन, ठीक है, रेशियो और मतलब अनुपात से रिलेटेड, इसको हम लोग बोलेंगे अनुपात, ठीक। दूसरा जो टॉपिक है वो है परसेंटेज, मतलब प्रतिशत, ठीक। तीसरा जो टॉपिक है वो है प्रॉफिट एंड लॉस, मतलब लाभ और हानि, ठीक है। चौथा जो टॉपिक है वो है simple interest and compound interest. अगर ऐसे लिख दें कि सिंपल इंटरेस्ट को एक टॉपिक बनाते हैं, ठीक है, मतलब साधारण ब्याज, ठीक है। और पांचवा टॉपिक है कंपाउंड इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट मतलब चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक है। तो पांच टॉपिक आप देख लिए। जो छठा टॉपिक है वो है आपका नंबर सिस्टम, ठीक है। सातवां टॉपिक है टाइम एंड वर्क, समय एंड कार्य। आठवां टॉपिक है पाइप्स एंड सिस्टर्न, जो पाइप से क्वेश्चन पूछता है कि एक पाइप एक टंकी को इतने देर में भरती है, दूसरा इतने देर में खाली करती है, तो क्या होगा, वो सारा क्वेश्चन, ठीक है, वो पाइप्स एंड सिस्टर्न बोलता है। अगला है टाइम एंड डिस्टेंस, समय और दूरी वाला, ठीक है। दसवां जो टॉपिक है वो है नाव वाला, बोट्स एंड स्ट्रीम, ठीक है, नाव और नदी वाला, ठीक है। ग्यारहवां टॉपिक है एवरेज, एवरेज का मतलब औसत, ठीक है। बारहवां जो टॉपिक है वो है मिक्सचर, ठीक है, मतलब मिश्रण, ठीक। तेरहवां टॉपिक है मेंसुरेशन, जिसमें क्यूब, क्यूबॉइड, रेक्टेंगल, ट्रायंगल वो सब पूछता है, कोन, ये सब का फार्मूला बेस्ड। अगला है पार्टनरशिप, मतलब साझेदारी वाला, ठीक है। पंद्रहवां टॉपिक है एज, जो उम्र का क्वेश्चन पूछता है कि पाँच साल पहले इतना उम्र था, छः साल पहले इतना था, तो प्रेजेंट एज कितना है। अगला है डेटा इंटरप्रिटेशन, ठीक है, डेटा इंटरप्रिटेशन समझ रहे हो, जो ग्राफ वाला क्वेश्चन होता है, ठीक है। तो टोटल सोलह टॉपिक है और ये टॉपिक सब बहुत आसान है। अगर आप पढ़ते हैं, आपको सी सेट में ज़्यादा टाइम नहीं देना है, डेली आपको तीस मिनट देना है बस, तीस मिनट, उससे ज़्यादा समय नहीं देना है, ठीक है। क्योंकि अभी हमारे पास छः महीना टाइम है मोटा मोटी, तो छः महीना सफिशिएंट टाइम है सी सेट के लिए। आपको मैक्सिमम टाइम देना है जीएस में, लेकिन सी सेट को छोड़ना नहीं है, क्योंकि ये इसमें क्वालिफाई करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो फिर पूरा जीएस का कोई मतलब नहीं है। इसलिए डेली आपको तीस पैंतीस मिनट देना है बस, जितना पढ़ाया जा रहा है उसको ध्यान में रखिए, बार बार रिवाइज कीजिए। तो मैथ्स का जो टॉपिक है वो टोटल सोलह है, ratio and proportion, percentage, profit and loss, simple interest, compound interest, number system, time and work, pipes and cistern, time and distance, boats and stream, average, mixture, mensuration, partnership, ages, data interpretation, ठीक है। समझ में आ रहा है। इसमें अगर बोलेंगे कि इम्पोर्टेंट कौन सा टॉपिक है इन सोलह टॉपिक में, तो इम्पोर्टेंट लगभग सब है, लेकिन फिर भी आपको पढ़ना पूरा है, ठीक है। लेकिन टॉपिक नंबर वन टू थ्री, ठीक है, उसके बाद छः सात और नौ, ये और ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो इस पर एक्स्ट्रा फोकस करना है, ठीक है। बाकी को अगर आप नहीं भी पढ़ते हैं तो उतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन जो chapter number one two three six seven nine है, इसको आपको अच्छे से समझ समझ के पढ़ना है। बाकी को भी पढ़ना है, लेकिन इसको ज़्यादा फोकस करना है कि मैक्सिमम क्वेश्चन इन्हीं टॉपिक से आते हैं, ठीक है। रेशियो एंड प्रोपोर्शन से, परसेंटेज से, प्रॉफिट एंड लॉस से, number system, time and work and time and distance. समझ में आ रहा है? तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं मैथ्स का लेक्चर, ठीक है। तो सबसे पहले हम बेसिक के बारे में बेसिक पढ़ेंगे मैथ्स में, कुछ बेसिक चीज़ आप, ताकि आपका आधार जो है बने, एक फाउंडेशन बने, ठीक है। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे एलसीएम के बारे में, ठीक है। एलसीएम को क्या बोलते हैं दोस्तों? लीस्ट कॉमन मल्टीपल, ठीक है। हिंदी में बोलते हैं इसको लघुत्तम समापवर्तक, ठीक है। समझ में आ रहा है? तो सबसे पहले देखिए, ये एक मल्टीपल है, ठीक है। तो दो चीज़ होता है, एक होता है मल्टीपल, ठीक, और एक होता है फैक्टर। दोनों में बच्चे लोग को लगता है कि एक ही है, लेकिन मल्टीपल और फैक्टर दोनों अलग-अलग चीज़ है, ठीक है। मल्टीपल का मतलब ये है कि जो उसके टेबल में आए, जो उसके पहाड़ा में आए, पहाड़ा में आए, ठीक है। और फैक्टर का मतलब है जो उसको काट दे पूरा पूरा, मतलब जो उसको पूरा पूरा काट दे मतलब डिवाइड कर दे, उसको फैक्टर बोलते हैं। जैसे मैं बोलूँ कि बारह का मल्टीपल क्या होगा, या मैं बोलूँ कि दो का मल्टीपल बताइए, दो का मल्टीपल, ठीक है। अगर मैं बोलूँ कि दो का मल्टीपल बताओ आप क्या होगा, तो मैंने क्या बोला कि मल्टीपल मतलब होता है जो उसके टेबल में आए, पहाड़ा में आए। तो दो का टेबल पढ़िए, दो चार छः आठ दस, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो दो का मल्टीपल क्या होगा, दो चार छः आठ दस बारह, ये सारा चीज़, ठीक। अगर मैं बोलूँ कि फैक्टर, तो फैक्टर क्या होगा, जो उसको काट दे, तो दो का फैक्टर क्या होगा, तो ऐसा नंबर जो दो को पूरा पूरा काट दे, तो दो किससे कटेगा, एक से कटेगा और दो से कटेगा। और कोई नंबर है जो दो को पूरा पूरा काट देगा? नहीं। पूरा पूरा काट देगा मतलब काट के उसका जो रिमाइंडर होगा शेषफल जीरो होना चाहिए। कोई ऐसा नंबर है? कोई ऐसा नंबर नहीं है, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो उसी तरह मैं अगर बोलूँ कि पंद्रह का मल्टीपल बताइए आप, तो पंद्रह का मल्टीपल मतलब जो पंद्रह का टेबल में आए, पंद्रह का पहाड़ा में आए, तो पंद्रह का पहाड़ा में क्या क्या आएगा, पंद्रह आएगा, तीस आएगा, पैंतालीस आएगा, साठ आएगा, ऐसे ऐसे आएगा। तो ये सारा चीज़ पंद्रह का क्या है, मल्टीपल। अगर मैं बोलूँ कि पंद्रह का हमको फैक्टर बताओ, तो ऐसा नंबर जो पंद्रह को पूरा पूरा काट दे, तो पंद्रह किससे किससे कटेगा, एक से कटेगा, दो से कटेगा, नहीं, तीन से कटेगा, पाँच से कटेगा और पंद्रह से कटेगा। और कोई नंबर है जो पंद्रह को पूरा पूरा डिवाइड कर दे? कोई नहीं है, समझ में आ रहा है। उसी तरह मैं बोलूँ कि ट्वेंटी का मल्टीपल बताइए मुझे, ट्वेंटी का मल्टीपल, तो अब क्या बोलेंगे कि सर ट्वेंटी का टेबल में आता है बीस, चालीस, साठ, अस्सी, तो ये सारे और भी कुछ है आगे आगे, वो बीस का टेबल में आता है, तो ये बीस का मल्टीपल है। बहुत ही बढ़िया दोस्तों। फिर मैं बोलूँ बीस का फैक्टर बताओ, बीस का फैक्टर, तो आप बोलेंगे कि सर बीस जो है वो एक से कटता है, दो से कटता है, चार से कटता है, पाँच से कटता है, दस से कटता है और बीस से कटता है, तो बीस का फैक्टर ये होगा। मैं बोलूँगा वेरी गुड, आपको समझ में आ गया। तो आप समझ गए कि मल्टीपल वो होता है जो उसके टेबल में आता है और फैक्टर वो होता है जो उसको पूरा पूरा काट देगा। तो अब हम समझेंगे कि एलसीएम क्या होता है, ठीक है। तो एलसीएम का क्या है फुल फॉर्म दोस्तों? लीस्ट कॉमन मल्टीपल, मतलब ऐसा नंबर, लिस्ट मतलब कम से कम वो नंबर हमको प्राप्त करना है जो कॉमन हो, ठीक है, और उसके पहाड़ा में आए, ठीक, समझ में आ रहा है। तो जैसे मैं बोलूँ कि पाँच और पंद्रह का हमें एलसीएम बताओ, LCM of five and fifteen, तो आप बोलेंगे कि सर पाँच का टेबल लिखेंगे हम, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, ठीक, और पंद्रह का क्योंकि हमें मल्टीपल बताना है ना, और कॉमन मतलब क्या कि कॉमन होगा दो या दो से अधिक संख्या में। तो अगर मैं बोलूँ पाँच और पंद्रह का आपको एलसीएम हमें बताओ, तो आप बोले सबसे पहले आप तो पंद्रह का मल्टीपल लिखेंगे, पंद्रह, तीस, पैंतालीस। फिर देखेंगे कि यार पहला नंबर अब लिस्ट पता करना है, कॉमन तो बहुत सारा चीज़ होगा, फिर पाँच का टेबल पढ़ेंगे तो तीस भी आएगा, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, पचास, पचपन, साठ, और भी कुछ कुछ आएगा। तो जब हम एलसीएम निकालते हैं तो सबसे पहले हम टेबल लिख लेते हैं दोनों नंबर का या जितने भी अधिक नंबर होगा, और उसमें से सबसे पहले देख, क्योंकि टेबल क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि हम मल्टीपल देख रहे हैं, मल्टीपल में टेबल होता है। सबसे पहले हम टेबल लिख लेंगे और सबसे पहले वो नंबर हमको ज्ञात करना है, वो नंबर जानना है जो सबसे पहला कॉमन हो। तो देखिए पाँच के टेबल में पाँच, दस, पंद्रह, बीस ही आएगा, पंद्रह के टेबल में पंद्रह आ रहा है और पाँच के टेबल में पंद्रह आ रहा है। तो सबसे पहला नंबर जो कॉमन है वो क्या है, पंद्रह, इसलिए एलसीएम क्या होगा, पंद्रह। क्यों एलसीएम पंद्रह होगा? क्योंकि हमें लिस्ट प्राप्त करना है, मतलब जो सबसे छोटा से छोटा हो, जो कॉमन हो। और कॉमन कैसे पता चलेगा, टेबल से, ठीक है। तो अगला और भी टर्म कॉमन है, तीस भी कॉमन है, तो तीस एलसीएम नहीं होगा क्योंकि तीस जो है वो सबसे छोटा जो कॉमन नंबर है पंद्रह उससे बड़ा है, तो लेकिन हमें पता करना है लिस्ट, ठीक है। तो एलसीएम क्या होगा, पंद्रह। क्लियर है यहाँ तक। उसी तरह मैं बोलूँ कि मुझे दस और तीस का आप एलसीएम बताइए, तो दस का टेबल लिखिए, दस, बीस, तीस का एलसीएम क्या होगा, अगर मैं पूछूँ तो आप दस का टेबल लिखिए, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, फिर तीस का टेबल लिखिए, तीस, साठ, नब्बे, एक सौ बीस। तो पहला नंबर जो कॉमन है वो क्या है, तीस है, तो एलसीएम क्या होगा, तीस, ठीक है। ऐसे बहु आपने सीखा होगा बचपन में कि एलसीएम ऐसे भी हम निकालते हैं, कैसे, दस और पच्चीस, फिर आपने देखा होगा कि पाँच से डिवाइड करते हैं, पाँच दूना दस, पच्चीस पच्चीस, फिर एलसीएम क्या होता है इसका, five into two into five, मतलब पचास, ठीक है। तो वैसा ही आएगा, देखिए दस और पच्चीस का जब एलसीएम निकालेंगे आप टेबल के रूप में, तो दस का दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ और पच्चीस का टेबल लिखेंगे पच्चीस, पचास, पचहत्तर। तो पहला नंबर जो कॉमन क्या है वो पचास, तो एलसीएम क्या होगा पचास, ठीक है। ये वाला आपको यूज नहीं करना है और ना ही ये टेबल वाला यूज करना है, आपको यूज करना है शॉर्टकट। ये तो मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। तो आप यूज करेंगे शॉर्टकट। कैसे शॉर्टकट निकालेंगे, तो मान लीजिए मैंने पूछा कि दस और तीस का मुझे एलसीएम बताओ, तो सबसे पहले आप दस बटा तीस करेंगे, तो दस बटा तीस कितना होगा, काट दीजिए, काटते जाइए तब तक काटिए जब तक और वो ना कटे। तो दस बाई तीस को काटेंगे तो वन बाई थ्री होगा। अब क्या कीजिए, दस बटा तीस इधर लिखिए और इधर वन बाई थ्री लिखिए। अब इसको कर दीजिए क्रॉस मल्टीप्लाई, ठीक है। तो दस इंटू तीन कितना हुआ तीस, तो एलसीएम क्या होगा तीस। अब इधर भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं, जो भी आपको करना है। तो तीस इंटू वन कितना होगा तीस, तो एलसीएम कितना होगा तीस। समझ में आ रहा है। तो जो भी अगर दो नंबर का आपको एलसीएम प्राप्त करना है तो उसको सबसे पहले रेशियो में लिख लीजिए, फिर जब तक कटता है काटते रहिए, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए तो वही आपका एलसीएम होगा। जैसे मैं बोलूँ कि दस और अठारह का एलसीएम क्या होगा, ठीक है। तो अगर आप टेबल से लिख के चलेंगे तो छोटा टेबल तो आप बता लेंगे, लेकिन बड़ा टेबल नहीं बता पाएंगे। तो सबसे पहले दस बाय अठारह लिखिए, इक्वल टू काट काटिए इसको, दो पचे दस, दो नौ अठारह, और कटेगा नहीं कटेगा, तो दस बटा अठारह कितना हुआ पाँच बाय नौ। आप एक तरफ लिखिए दस बाय अठारह इक्वल टू फाइव बाय नौ, आप क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए तो दस इंटू नौ कितना हुआ नब्बे, तो एलसीएम कितना होगा नब्बे। आप अठारह इंटू पाँच भी कर सकते हैं, जो आपको करना है। तो अठारह इंटू पाँच कितना होगा नब्बे ही आएगा, तो एलसीएम कितना हुआ नब्बे। समझ में आया। और लीजिए, जैसे मैं बोलूँ पच्चीस और अठारह का एलसीएम बताओ क्या होगा, या पच्चीस या फिर या ऐसे, ऐसे लिखते हैं सत्ताईस, ठीक है सत्ताईस, और हमें छत्तीस का एलसीएम बताइए कितना होगा। तो अगर टेबल से करेंगे तो थोड़ा लंबा जाएगा, टेबल लिख के गुना करके, तो हम लिखेंगे सत्ताईस बाई छत्तीस कितना होगा, काटते काटिए इसको, तीन से तीन नौ सत्ताईस, फिर तीन से बारह कटेगा, फिर तीन तीन नौ, तीन चौका बारह, और कटेगा नहीं कटेगा, तो थ्री बाई फोर हुआ। तो एलसीएम होगा सत्ताईस और छत्तीस का, तो सत्ताईस बाई छत्तीस बराबर क्या आ गया मेरा तीन बटा चार आ गया, ठीक है। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए किसी को भी, तो सत्ताईस इंटू चार कितना होता है एक सौ आठ, तो एलसीएम कितना होगा एक सौ आठ, ठीक है। आप इसको छत्तीस इंटू तीन भी कर सकते हैं, तो छत्तीस इंटू तीन कितना होगा एक सौ आठ होगा, ठीक है। तो आप समझ रहे हैं कि जब भी आप नोट करके यहाँ पे एक नोट करके पॉइंट लिखिए, जब भी दो दो नंबर का एलसीएम जानना हो तब उसे फ्रैक्शन में लिखकर उसको तब तक काटो जब तक वह कटे, ठीक है। वो इतना समझ में आया, काट दिए लिख के, फिर उसको ओरिजिनल नंबर से क्रॉस मल्टीप्लाई करो, ठीक है, जो एलसीएम होगा। तो वही मैं बताया, जब भी दो नंबर आपका दिया है सत्ताईस और छत्तीस, तो उसको आप फ्रैक्शन में लिखिए, फिर काटिए जब तक वह कटे, तो तीन बटा चार आ गया। और फिर जब ओरिजिनल जो नंबर था सत्ताईस और छत्तीस, उसको रेशियो में लिख के क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो वही हमारा एलसीएम होगा, ठीक है। तो जब भी दो नंबर का एलसीएम आपको निकालना हो तो इस तरह से निकालेंगे तो जल्दी निकलेगा। ऐसा नहीं है कि सत्ताईस और छत्तीस का अगर आप ऐसे निकालेंगे तो आपको नहीं निकलेगा, निकलेगा लेकिन आपको लंबा पड़ेगा, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ करना, ठीक है, समझ रहे इतना। उसके बाद अगर फिर कोई पूछेगा सर तीन नंबर का एलसीएम, तो वो भी होता है एलसीएम ऑफ थ्री और मोर नंबर, तीन या तीन से अधिक नंबर का एलसीएम हम कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए आपको बोला कि बारह और सोलह या अठारह का हमें एलसीएम बताओ, ठीक है। तो अभी आपने आपने क्या देखा कि जो भी एलसीएम होता है वो उसके टेबल में आता है, ठीक है। इसका मतलब अगर हम बारह, सोलह और अठारह का एलसीएम लेंगे तो आपको तो ये तो पता है कि भैया जो भी एलसीएम आएगा, जो बड़ा नंबर होगा उससे कटना चाहिए, उसके टेबल में आना चाहिए। मतलब जो भी एलसीएम होगा मेरा वो अठारह इंटू समथिंग होगा, क्योंकि अठारह के टेबल में वो आना चाहिए तभी तो एलसीएम होगा ना बारह, सोलह, अठारह का। तो सबसे पहले आप क्या करो, कोई भी नंबर अगर तीन नंबर है, अगर उसका हमें एलसीएम प्राप्त करना है तो जो सबसे बड़ा नंबर है उसको आप इधर लिख लीजिए, इंटू कीजिए। क्यों ऐसा किया? क्योंकि जो भी नंबर आएगा एलसीएम वो सबसे बड़ा नंबर से कटना चाहिए, तभी तो उसका मल्टीपल कहलाएगा। तो अठारह इंटू किए, उसके बाद यहाँ पे हम क्या लिखेंगे तो वो हमें डिपेंड करेगा। अब हम क्या करेंगे कि जो भी नंबर सबसे बड़ा है उसको छोटे नंबर, उसको हम जो भी बाकी नंबर बचे हैं उसे डिवाइड करेंगे। मतलब हम इसका अगर हमें एलसीएम प्राप्त करना है तो हम लिखेंगे बारह बाई अट्ठारह और सोलह बाई अट्ठारह, ठीक है। फिर हम इसको काटेंगे जब तक कटेगा, तो छः दूना बारह, छः तीन अठारह, ठीक है, दो अट्ठी सोलह, दो नौ अठारह, ठीक है। अब जो भी मेरा न्यूमरेटर है, ऊपर न्यूमरेटर में क्या बचा, दो और आठ, दो और आठ का हम एलसीएम लेंगे, तो दो और आठ का एलसीएम क्या होगा दोस्तों, कोई बच्चा भी बता देगा कि सर दो और आठ का एलसीएम अगर प्राप्त करना है तो हम लिखेंगे टू बाई एट बराबर, इसको काटेंगे क्या होगा, एक बटा चार। तो एलसीएम क्या हो जाएगा, two by eight equal to one by four. Cross multiply करेंगे तो एलसीएम क्या होगा, दो नंबर का एलसीएम तो आपको बताया था ऊपर निकालना आठ होगा। तो जो भी एलसीएम आया उसको यहाँ पे लिखिए, ठीक है, तो वही हमारा अठारह ठीक कितना होगा, एक सौ चौवालीस। तो ये हमारा एलसीएम आ जाएगा बारह सोलह अठारह का। समझ में आ रहा है? तो अगर तीन नंबर का एलसीएम प्राप्त करना है तो सबसे पहले जो बड़ा नंबर है उसको यहाँ पे लिखिए और जो भी बड़ा नंबर है उससे डिवाइड कीजिए बाकी नंबर का। जो चीज़ बचा न्यूमरेटर में उसका एलसीएम लीजिए और उसको इससे मल्टीप्लाई कीजिए बड़ा नंबर से, वही हमारा एलसीएम आएगा। समझ में आया कि नहीं आया? नहीं आया तो फिर एग्जांपल सब समझिए, समझ जाएंगे। जैसे मान लीजिए छब्बीस है और तेरह है और अड़तालीस है, हमें इसका एलसीएम प्राप्त करना है मान लो, ठीक। तो इसमें सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, एलसीएम ऑफ इसका कितना होगा, सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, अड़तालीस। तो एलसीएम कितना होगा, अड़तालीस इंटू उसका जो भी नंबर बचा उसको हम डिवाइड करेंगे अड़तालीस, तो छब्बीस बाई अड़तालीस और तेरह बाई अड़तालीस, यही दो नंबर बचा। अब फिर हम इसको काटेंगे जब तक तब तक ना कटे, तो, तो छब्बीस कटेगा दो से, तेरह दूना छब्बीस और ये कटा चौबीस, और कटेगा कोई, तेरह और चौबीस कटेगा आपस में, नहीं कटेगा, तेरह अड़तालीस कटेगा, नहीं कटेगा। तो जो भी हमारा न्यूमरेटर बचा, न्यूमरेटर क्या बचा, इसमें बचा तेरह और इसका न्यूमरेटर, न्यूमरेटर मतलब अंश, अंश इसका तेरह है, इसका तेरह है, अंश है। तो दोनों अंश का हम लोग या न्यूमरेटर का हम लोग क्या लेंगे, एलसीएम लेंगे। तो तेरह और तेरह का एलसीएम क्या होगा, तेरह ही होगा। तो मेरा एलसीएम कितना आ गया, अड़तालीस इंटू तेरह, तो तेरह अठी एक सौ चार के चार हासिल दस, तेरह चौके बावन और दस बासठ, तो ये हमारा एलसीएम हुआ। क्लियर? फिर से एक एग्जांपल सब समझो। जैसे मान लीजिए मेरे पास है एक सौ बीस, एक सौ पचास और एक सौ अस्सी। अब इसका एलसीएम प्राप्त करना है, ठीक। तो सबसे पहले एलसीएम ऑफ, सबसे पहले क्या होगा, सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, एक सौ अस्सी, तो एक सौ अस्सी इंटू किए। अब जो बाकी नंबर बचा, बाकी क्या बचा, एक सौ बीस और डेढ़ सौ, तो उसको हम लोगों ने डिवाइड किया एक सौ अस्सी से, तो एक सौ बीस बाई एक सौ अस्सी हुआ और एक सौ पचास बाई एक सौ अस्सी हुआ। फिर तब तक काटेंगे जब तक वो और ना काटे, तो एक सौ बीस से एक सौ अस्सी कटेगा, जीरो जीरो कट गया, छः से कटेगा, छः दूना बारह, छः तीन अठारह, और कटेगा टू बाई थ्री नहीं कटेगा। इसको काटें, तीन से कटेगा, तीन पचे पंद्रह, तीन छः अठारह, और पाँच और छः कटेगा, नहीं कटेगा। तो जो भी न्यूमरेटर आया, न्यूमरेटर क्या आया, दो आया और पाँच आया, तो दो और पाँच का एलसीएम क्या होगा, दस होगा, क्योंकि पाँच के टेबल में भी दस आता है, दो के टेबल में भी दस आता है, ठीक है, और दोनों सबसे पहले बार दस ही में मिलेगा, तो दो और पाँच का एलसीएम कितना हो जाएगा, दस। तो यहाँ पे लिख देंगे ब्रैकेट में और फिर मल्टीप्लाई कर देंगे तो एलसीएम हो गया अट्ठारह सौ। समझ में आ गया कैसे निकालते हैं? तो तो अगर चार नंबर भी है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, सेम प्रोसेस करेंगे। मान लीजिए हमसे बोला कि दस, तीस, पैंतालीस और एक सौ बीस का एलसीएम प्राप्त करो, इसका एलसीएम क्या होगा, कितना भी नंबर आ जाए एलसीएम ऑफ ये। तो सबसे पहले जो सबसे बड़ा है, क्या बड़ा है, 120, 120 को हम यहाँ लिखेंगे इंटू। अब हम लोग जो बाकी नंबर बचा है उसको 120 से डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, दस बाई एक सौ बीस, यहाँ तीस बाई हम लोग यहाँ लिखेंगे दस बाई एक सौ बीस और तीस बाई एक सौ बीस और पैंतालीस बाई एक सौ बीस। फिर काटिए जब तक तब तक ना कटे, तो जीरो जीरो कटा, एक इसमें क्या बटा एक और बारह, और कटेगा नहीं कटेगा। इसको काटिए जीरो जीरो कटा, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन एक तीन, तीन एकम चार, तीन चौके बारह, और कटेगा एक और बारह नहीं कटेगा। पैंतालीस एक सौ बीस काटिए तो पंद्रह तिया पैंतालीस और पंद्रह ठी एक सौ बीस, और कटेगा तीन बाई एट नहीं कटेगा। तो न्यूमरेटर में क्या बचा, इसमें एक बचा, इसमें एक बचा, इसमें तीन बचा, तो एक, एक और तीन का एलसीएम कितना हो गया, तीन, कितना हो गया तीन। तो यहाँ पर हमने तीन लिख दिया। अब एक सौ बीस इंटू तीन कितना होता है, तीन सौ साठ। तो एलसीएम कितना हो गया, तो एलसीएम कितना होगा, दस, तीस और पैंतालीस और एक सौ बीस का, तो तीन सौ साठ होगा। समझ में आ रहा है? तो इस तरह से हमें एलसीएम निकालना है, ठीक है। अगर दो नंबर का है तो उसका रेशियो करके फिर निकाल लेंगे, और अगर तीन या तीन से अधिक नंबर है तो जो सबसे बड़ा नंबर है उसको लिख लेंगे, उसको गुना करेंगे, बाकी जो नंबर है उसको बड़ा नंबर से डिवाइड करेंगे, तब तक काटेंगे जब तक ना कटे। उसके बाद जो भी न्यूमरेटर है, ठीक है, उसका हम लोग एलसीएम लेंगे, जो भी एलसीएम आएगा उसको बड़ा नंबर से मल्टीप्लाई कर देंगे, वही हमारा एलसीएम आ जाएगा टोटल टोटल नंबर का, ठीक है। समझ में आ गया? तो इस तरह से हमें निकालना है एलसीएम, क्लियर, ठीक है। उसके बाद अगला है जो हमें पढ़ना है एलसीएम ऑफ को प्राइम नंबर। देखिए सबसे पहले समझिए को प्राइम नंबर क्या होता है। तो को प्राइम नंबर का हमें एलसीएम प्राप्त करना है, तो सबसे पहले समझना पड़ेगा ना को प्राइम नंबर क्या है। तो को प्राइम नंबर वह नंबर होता है जो एक दूसरे को ना काटे। तो जो नंबर एक दूसरे को नहीं काटेगा वो को प्राइम नंबर होगा, ठीक है। जैसे मैं बोलूँ दो और छः, ये बताइए छः को दो काट देगा ना? हाँ सर काट देगा तीन बार में, इसीलिए ये को प्राइम नंबर नहीं होगा। मैं बोलूँ दो और पाँच, तो ये बताइए दो के टेबल में पाँच आता है? नहीं। पाँच के टेबल में दो आता है? नहीं, इसीलिए को प्राइम नंबर होगा, ठीक है। अगर मैं बोलूँ आठ और नौ, तो आठ के टेबल में नौ आता है? नहीं आता है। नौ के टेबल में आठ आता है? नहीं आता है, इसीलिए ये भी को प्राइम नंबर होगा। तो को प्राइम नंबर वह नंबर होता है जो एक दूसरे को ना काटे, मतलब उसके टेबल में नहीं आए, ठीक है।
तो जब हम LCM of co prime number निकालते हैं तो LCM of co prime number, co prime number का जो एलसीएम होता है वो होता है दोनों नंबर का मल्टीपल। दोनों मतलब कोई भी नंबर, तीन भी नंबर हो सकता है, चार भी नंबर हो सकता है, तो सभी नंबर को मल्टीपल। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि दो, पाँच और नौ, ये बताइए कोई भी दो के टेबल में पाँच आता है? नहीं आता है। दो के टेबल में नौ आता है? नहीं आता है। पाँच के टेबल में दो आता है? नहीं आता है। पाँच के टेबल में नौ आता है? नहीं आता है। नौ के टेबल में पाँच आता है? नहीं आता है। नौ के टेबल में दो आता है? नहीं आता है। तो इसका मतलब तीनों क्या है? को प्राइम। तो जो भी को एलसीएम निकालना है हमें को प्राइम नंबर का, तो LCM of two five nine क्या होगा? सभी नंबर को मल्टी मल्टीप्लाई कर दीजिए, गुना कर दीजिए। क्या कर दीजिए? गुना। तो दो पाँच नौ का एलसीएम क्या होगा? टू इंटू फाइव इंटू नौ, तो दो पच्चीस दस, दस इंटू नौ नब्बे, तो दो पाँच नौ का एलसीएम क्या होगा? नब्बे होगा। ठीक है, जैसे मैं बोलूँ एलसीएम निकालो आप एक सौ ग्यारह, एक सौ इकतीस और एक सौ इकतालीस का, तीनों नंबर आपस में नहीं कटेगा। कटेगा? देख लीजिए, कभी नहीं कटेगा। एक सौ ग्यारह के टेबल में एक सौ इकतीस नहीं आएगा, ना ही एक सौ ग्यारह के टेबल में एक सौ इकतालीस आएगा। ठीक है, मतलब जो भी अगर एलसीएम देखेंगे एक सौ ग्यारह के टेबल में छोड़िए, ठीक है, उसी तरह से एक सौ इकतालीस के टेबल में एक सौ इकतीस नहीं आता है, राइट। तो ये तीनों नंबर क्या है? को प्राइम है, तो इसका एलसीएम क्या होगा? एक सौ ग्यारह इंटू एक सौ इकतीस इंटू एक सौ इकतालीस, जो भी नंबर आएगा वो उसका एलसीएम होगा। ठीक है, तो को प्राइम नंबर का एलसीएम क्या होता है? सभी नंबर को मल्टीप्लाई कर दो। दो नंबर का निकालना है तो हम रेशियो लेते हैं, उसके बाद क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं। और तीन नंबर का निकालना है तो जो सबसे बड़ा नंबर है उसको लिख के बाकी जो नंबर है उसको बड़ा नंबर से डिवाइड करते हैं, तब तक करते हैं जब तक ना कटे। फिर जो भी न्यूमरेटर आता है, अंश आता है, उसका एलसीएम लेते हैं और उसको बड़ा नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं, वो हमारा एलसीएम होता है। तो आपको समझ में आ गया कि एलसीएम किस तरह से हम लोग निकालते हैं। ठीक है, देखिए अगर आपको सी सेट में अच्छा मार्क्स लाना है और आपको अगर कैलकुलेशन आपको ठीक करना है तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ को याद रखना पड़ेगा। ठीक है, सबसे पहले आपको टेबल मतलब पहाड़ा बीस तक आप याद कर लीजिए, पहाड़ा बीस ट्वेंटी तक याद कर लीजिए। यहाँ पर मैं टेबल आपको कैलकुलेशन करने नहीं सिखा सकता ना, इसलिए आप जो है बीस तक टेबल आपके मुजबानी होना चाहिए। अगर नहीं याद है कोई बात नहीं, अभी बहुत समय है, थोड़ा थोड़ा करके याद करेंगे तो याद हो जाएगा। तो बीस तक आप टेबल याद कर लो। तीन चीज़ आपको याद करना पड़ेगा। पहला बीस तक टेबल, दूसरा ट्वेंटी तक या थर्टी तक समझ लीजिए, तीस तक आपको स्क्वायर याद करना पड़ेगा, उसका वर्ग। ठीक, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कि आपको तीस तक वर्ग लिख देते हैं तो आपको आसानी होगा याद करना, ठीक है। जैसे दस तक तो सबको याद रहता है, ठीक है। तो ग्यारह का स्क्वायर होता है एक सौ इक्कीस, बारह का होता है एक सौ चौवालीस, तेरह का स्क्वायर होता है एक सौ उनहत्तर, चौदह का स्क्वायर होता है वन नाइन्टी सिक्स, पंद्रह का स्क्वायर होता है दो सौ पच्चीस, ठीक है। सोलह का स्क्वायर होता है दो सौ छप्पन, सत्रह का स्क्वायर होता है टू एट्टी नाइन, अट्ठारह का स्क्वायर होता है तीन सौ चौबीस, नाइनटीन का स्क्वायर होता है तीन सौ इकसठ, ट्वेंटी का स्क्वायर होता है चार सौ, ट्वेंटी वन का स्क्वायर होता है फोर फोर्टी वन। जिस तरह से मैं फटाफट बता रहा हूँ, आप भी अगर याद कर लेंगे तो बता लेंगे, ये कोई बड़ी चीज़ नहीं है, मैं बता सकता हूँ तो आप भी बता सकते हैं। बाईस का होता है फोर एट्टी फोर, तेईस का स्क्वायर होता है पाँच सौ उनतीस, चौबीस का होता है पाँच सौ छिहत्तर, पच्चीस का होता है छः सौ पच्चीस, छब्बीस का स्क्वायर होता है कितना छः सौ छिहत्तर, सत्ताईस का स्क्वायर होता है सात सौ उनतीस, अट्ठाईस का स्क्वायर होता है सात सौ चौरासी, उनतीस का स्क्वायर होता है आठ सौ इकतालीस और तीस का स्क्वायर होता है नौ सौ। तो थर्टी तक आपको स्क्वायर पूरा याद होना चाहिए। दस तक तो याद होता है सबको, बाकी ग्यारह से तीस तक बार बार याद करके आप कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको बीस तक पहाड़ा याद करिएगा, ठीक है, और तीस तक आपको स्क्वायर याद करना है। इससे क्या होगा, कैलकुलेशन करने में आपको बहुत जल्दी जल्दी हो जाएगा, ठीक है, और आपका टाइम बचेगा एग्जाम में। तीसरा चीज़ जो आपको याद करना है वो आपको याद करना है पंद्रह तक क्यूब, ठीक है, जो घन आपको याद करना है पंद्रह तक, ठीक है, समझ में आ रहा है। जैसे एक का क्यूब एक, दो का क्यूब आठ, तीन का क्यूब सत्ताईस, चार का क्यूब चौंसठ, पाँच का क्यूब एक सौ पच्चीस, छः का क्यूब दो सौ सोलह, सात का क्यूब सात सौ उनचास, उनचास इंटू सात कितना होता है तीन सौ तैंतालीस, आठ का क्यूब होता है पाँच सौ बारह, नौ का क्यूब हो जाएगा सात सौ उनतीस, ठीक है, आठ का क्यूब कितना हो जाएगा आठ हो गया तो ना, यहाँ दस, दस का क्यूब कितना हो जाएगा एक हज़ार, ठीक, ग्यारह क्यूब कितना हो जाएगा तेरह सौ इकतीस, बारह का क्यूब कितना हो जाएगा सत्रह सौ अट्ठाईस, ठीक है, तेरह का क्यूब कितना हो जाएगा टू वन नाइन सेवन, चौदह का क्यूब कितना हो जाएगा टू सेवन डबल फोर, पंद्रह का क्यूब कितना हो जाएगा? थ्री थ्री सेवन फाइव। सोलह का क्यूब कितना हो जाएगा? फोर ज़ीरो नाइन सिक्स। सत्रह का क्यूब कितना हो जाएगा? सत्रह ट्वेंटी तक आप कोशिश कीजिए याद कर लेने का, ठीक है। और ये तुरंत हो जाएगा, धीरे धीरे करेंगे तो हो जाएगा। तो सत्रह तक का क्यूब हो जाएगा four nine one three, four nine one three. अट्ठारह का क्यूब हो जाएगा फाइव एट थ्री टू। उन्नीस का क्यूब हो जाएगा फाइव एट फाइव नाइन और ट्वेंटी का क्यूब हो जाएगा दोस्तों आठ हज़ार। तो ये जो आपका तीन चीज़ आपको याद करना है, पहला तो आप टेबल याद कर लो बीस तक, उसके बाद तीस तक आप स्क्वायर याद कर लीजिए, ठीक है, और उसके बाद बीस तक आप क्यूब याद कर लीजिए। अगर ये सब आप याद कर लेते हैं तो आपका कैलकुलेशन जो है बहुत अच्छा हो जाएगा। समझ में आ गया? तो आपको एलसीएम निकालने आ गया, आप टेबल वेबल सब याद कर लेंगे, क्यूब याद कर लेंगे, स्क्वायर, ये सब तीनों आपको याद कर लेना है। दूसरा जो बेसिक चीज़ हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे फ्रैक्शन के बारे में, ठीक है। उसके बाद ये जब कंप्लीट हो जाएगा पाँच दस मिनट में, फिर नेक्स्ट लेक्चर में फिर हम रेशियो एंड प्रपोर्शन जो हमारा पहला टॉपिक है वो पढ़ेंगे। लेकिन उसके पहले ये जो चीज़ आपको बताए हैं हम एलसीएम निकालना और फ्रैक्शन निकालना, वो आपका उसमें बहुत काम होगा, इसीलिए मैं आपको बता दिया। और ये जो हमारा रेशियो एंड प्रपोर्शन है ये ऐसा चैप्टर है जो हर चैप्टर में आपका आपको यूज होगा, हर कैलकुलेशन में यूज होगा। अगर आपको रेशियो एंड प्रपोर्शन समझ में नहीं आता है, एलसीएम एलसीएम दिक्कत होता है, तो आपको हर चैप्टर कमज़ोर लगेगा। इसीलिए मैंने आपको बेसिक से ही यह आपको पढ़ा दिया, क्योंकि इस कोर्स का नाम है बेसिक टू एडवांस, ठीक है। तो फ्रैक्शन क्या होता है उसके बारे में हम थोड़ा देख लेते हैं। तो फ्रैक्शन मतलब ऐसा नंबर जिसको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, मतलब जिसमें भी न्यूमरेटर होता है मतलब अंश होता है, और जिसमें भी डिनोमिनेटर होता है मतलब हर होता है, उसको हम लोग फ्रैक्शन बोलते हैं, ठीक है। मतलब दोनों रहना चाहिए, न्यूमरेटर भी और डिनोमिनेटर भी, मतलब पी भी रहना चाहिए और क्यू भी। तो जो भी नंबर को हम पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं और क्यू जो है वो जीरो नहीं होना चाहिए, इस सिंबल का मतलब है जीरो जो है नहीं होना चाहिए, तो उसको हम लोग न्यू फ्रैक्शन बोलते हैं, ठीक है। समझ में आ गया। तो फ्रैक्शन ऐसा नंबर होता है जिसको पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। जैसे मैं बोलूँ फाइव, फाइव फ्रैक्शन है, हाँ है सर, क्यों, जैसे पाँच बाई बारह है, ठीक है। तो यहाँ पे पी कितना है पाँच और क्यू कितना है बारह, तो बारह जीरो है नहीं है, इसलिए ये हमारा क्या हो गया, एक फ्रैक्शन हो गया, ठीक है। तो फ्रैक्शन क्या होता है, इसको पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है। और जहाँ पे क्यू जो होगा वो जीरो नहीं होगा, मतलब डिनोमिनेटर जो होगा, हर जो होगा वो जीरो नहीं होगा, क्लियर।
जो हर होगा वो ज़ीरो नहीं होगा, ठीक। अब देखिए जो फ्रैक्शन होता है दोस्तों उसको हम लोग तीन टाइप में डिवाइड करते हैं, तीन टाइप में डिवाइड करते हैं, ठीक है। एक को बोलते हैं प्रॉपर फ्रैक्शन, ठीक है, एक को बोलते हैं इम्प्रॉपर फ्रैक्शन और तीसरा को बोलते हैं मिक्स्ड फ्रैक्शन, ठीक है। तो प्रॉपर फ्रैक्शन का मतलब जहाँ पे जो अंश होगा वो हर से छोटा होगा। क्या होगा? जो अंश होगा वो हर से छोटा होगा, मतलब जो न्यूमरेटर जहाँ होगा वो डिनोमिनेटर से छोटा होगा। जैसे जो हम भी जो हम लोग सोचते हैं, मैं बोला बोलूँगा कि एक फ्रैक्शन सोचो, आप तुरंत सोचेंगे मन में कि सर टू बाई थ्री, तो जो हम लोग जनरली मन में सोचते हैं वो प्रॉपर फ्रैक्शन ही सोचते हैं। जहाँ पे जो न्यूमरेटर है कितना है दो और डिनोमिनेटर कितना है तीन, तो दो तीन से छोटा है। मैं बोलूँ चार बाई तीन, तो ये प्रॉपर फ्रैक्शन है नहीं है, क्यों? क्योंकि चार बड़ा है। तीन बाई चार बोलूँगा ये प्रॉपर फ्रैक्शन है, ठीक है। तो जहाँ भी न्यूमरेटर छोटा होगा, डिनोमिनेटर बड़ा होगा, अंश छोटा होगा, हर बड़ा होगा, वो प्रॉपर फ्रैक्शन होगा। इसी के ठीक उल्टा होता है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, जहाँ पे जो हर होता है, ठीक है, जहाँ पे जो अंश होता है वो हर से बड़ा होता है, ठीक है। तो इसका उल्टा हो जाएगा प्रॉपर फ्रैक्शन का उल्टा, जहाँ पे जो हमारा अंश होगा वो हर से बड़ा होगा, मतलब न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से बड़ा होगा। जैसे मैं तीन बाय दो लिखूँ तो क्या है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, क्योंकि यहाँ पे जो न्यूमरेटर है तीन वो दो से बड़ा है। मैं लिखूँ चार बाय तीन, तो न्यूमरेटर कितना है चार और डिनोमिनेटर कितना है तीन, तो चार तीन से बड़ा है, तो वो क्या हो गया इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, ठीक है। एक होता है मिक्स्ड फ्रैक्शन, जैसे मैं बोलूँ दो पूर्णांक दो बाय तीन, तो ये मिक्स्ड फ्रैक्शन है। जब जब हम लोग इस को इस तरह से लिखते हैं, मैं बोलूँ पाँच पूर्णांक एक बटा छः, ये क्या है मिक्स्ड फ्रैक्शन, ठीक है। तो आपको पता होगा इसको अगर हमको बताना है, लिखना है हमको पी बाई क्यू में, तो कैसे लिखेंगे? तो हम लोग दो और तीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो दो तिया कितना हुआ छः, और इसमें जोड़ते हैं दो, तो छः और दो आठ बाई तीन। अगर मैं लिखूँ टेन पूर्णांक एक बटा पाँच बराबर क्या होगा, तो दस इंटू पाँच कितना होता है पचास। इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए और इसमें जोड़ दीजिए, तो दस पट्टे दस इंटू पाँच पचास और एक इक्यावन, तो इक्यावन बाय पाँच, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन क्या हो गया, जिसमें डिनोमिनेटर बड़ा हो छोटा होता है, ठीक है, और प्रॉपर में न्यूमरेटर छोटा होता है, ठीक है, और मिक्स्ड में जब इस तरह का हम लोग लिखते हैं, ठीक है, समझ में आया। अब देखिए हम क्यों फ्रैक्शन पढ़ रहे हैं, क्योंकि फ्रैक्शन से ही हमें, फ्रैक्शन जो होता है मतलब क्या, ये जो पी बाई क्यू के फॉर्म में होता है, तो फ्रैक्शन से ही रिलेटेड होता है परसेंटेज, ठीक है, और फ्रैक्शन से ही रिलेटेड होता है रेशियो, ठीक है। परसेंटेज मतलब ये वाला साइन। और रेशियो मतलब हम अभी आपको बता रहे हैं। जैसे मैं बोलूँ फाइव परसेंट, तो परसेंट का मतलब क्या होता है, बटा सौ, तो पाँच परसेंट मतलब पाँच बटा सौ, तो पाँच बटा सौ हो गया पी बाई क्यू के फॉर्म में हो गया। अगर मैं बोलूँ दस परसेंट मतलब दस बटा सौ, तो जहाँ भी परसेंट है इसका मतलब पर मतलब होता है बट्टा और सेंट मतलब होता है सौ, तो बट्टा सौ करेंगे, मतलब ये हो गया पी बाई क्यू के फॉर्म में। तो फ्रैक्शन रिलेटेड है तो परसेंट किससे रिलेटेड हो गया, फ्रैक्शन से, जो पी बाई क्यू के फॉर्म में हो गया। और रेशियो क्या होता है, रेशियो होता है जब कोई भी फ्रैक्शन को जितना कट रहा है उतना काटते रहो, तो जो लिस्ट फॉर्म होता है उसको हम लोग रेशियो बोलते हैं। तो रेशियो मतलब लिस्ट फॉर्म ऑफ फ्रैक्शन, मतलब कोई भी फ्रैक्शन का सबसे छोटा रूप। कहने का मतलब जब तक फ्रैक्शन कट रहा हो तब तक उसे काटो, ठीक है। उसके बाद जो चीज़ बचता है उसको रेशियो बोलते हैं। जैसे मैं बोलूँ पाँच बटा सौ, तो पाँच बटा सौ एक फ्रैक्शन तो है क्योंकि ये पी बाई क्यू के फॉर्म में, लेकिन क्या ये रेशियो है? तो आपका जवाब होगा नहीं। क्यों? क्योंकि ये कटेगा, तो पाँच से कट जाएगा बीस, अब ये कटेगा एक और बीस नहीं कटेगा, तो रेशियो क्या हो गया वन बाय ट्वेंटी। और रेशियो को हम लोग ऐसे भी लिखते हैं वन इस टू ट्वेंटी, ठीक है। तो ये जो डॉट, दो डॉट का मतलब क्या हुआ, दो डॉट का मतलब ये हुआ कि ये क्या है, डिवाइड। अगर मैं बोलूँ फाइव बाई एक सौ पाँच, तो ये पी बाई क्यू के फॉर्म में है, है तो क्या ये फ्रैक्शन है? हाँ सर ये फ्रैक्शन तो है, लेकिन क्या ये रेशियो है? तो बोलेंगे नहीं सर ये रेशियो नहीं है। क्यों? क्योंकि पाँच से ये कटेगा, पाँच एकम पाँच और इक्कीस, तो कितना होगा वन बाय ट्वेंटी वन, ये हमारा हो गया रेशियो। तो इसको हम लिख सकते हैं वन इस टू ट्वेंटी वन, ठीक है, समझ में आ रहा है। मैं बोलूँ छब्बीस बाई छब्बीस बाई अड़तालीस, क्या ये फ्रैक्शन है? हाँ सर है, क्योंकि पी बाई क्यू के फॉर्म में हम लिख लिखे हैं इसको, और क्यू जो है हमारा अड़तालीस वो जीरो नहीं है, इसलिए तो फ्रैक्शन तो है, लेकिन क्या ये रेशियो है? नहीं सर रेशियो नहीं है। क्यों? क्योंकि और ये अभी कटेगा, तो दो से कटेगा तेरह और दो से ये कटेगा चौबीस। अब तेरह और चौबीस आपस में कटेगा? नहीं कटेगा। क्या कोई नंबर है जो तेरह को भी काटे और दो चौबीस को भी काटे? कोई नहीं कटेगा। तो तेरह बटा चौबीस ये हमारा एक रेशियो हुआ। बात समझ में आया? तो फ्रैक्शन क्या होता है? कोई भी नंबर जो पी बाई क्यू के फॉर्म में होगा उसको क्या बोल देते हैं? फ्रैक्शन। लेकिन जब तक वो कट रहा है तब तक काटते रहो, फिर जो सबसे छोटा चीज़ बच रहा है उसको हम लोग रेशियो बोलते हैं। तो ये रिलेशन है हमारा फ्रैक्शन और परसेंटेज में। परसेंटेज मतलब बट्टा सौ, तो पी बाई क्यू के फॉर्म में बचेगा।
ठीक है, जो फ्रैक्शन होगा रेशियो मतलब फ्रैक्शन का ही सबसे छोटा रूप, ठीक है, समझ में आ रहा है। अब हम आपको एक तरफ परसेंटेज लिखेंगे और फिर उसका फ्रैक्शन आपको याद करना है। जैसे मैं बोलूँ हंड्रेड परसेंट, तो आप क्या लिखेंगे, हंड्रेड परसेंट बराबर हंड्रेड बाय हंड्रेड मतलब वन। तो एक तरफ हम लिख देते हैं परसेंटेज, ठीक है, और उसका इस तरफ हम लिख देते हैं रेशियो, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट का रेशियो कितना हो गया, एक। हम लिखूँ आपके फिफ्टी परसेंट, तो फिफ्टी परसेंट मतलब फिफ्टी बाई सौ, ठीक है। इसका रेशियो क्या हो गया, पचास से कम पचास, एक और दो, वन बाई टू, ठीक है। पचास बाई सौ ये फ्रैक्शन हुआ, लेकिन जब तक कटेगा तब तक काटो तब बनता है रेशियो। अगर मैं लिख दूँ ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट मतलब पच्चीस बाई सौ, तो पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, कितना हो गया वन बाई फोर, ठीक है। तो ये सब आपको याद करना है, ठीक है। जब मैं बोलूँ लिखूँ, कहीं लिखा रहेगा ट्वेंटी परसेंट, तो ट्वेंटी परसेंट आप समझ जाएंगे कि ट्वेंटी बाई हंड्रेड, तो काटेंगे बीस से कम बीस, बीस पच्चीस सौ, तो वन बाई फाइव आएगा, ठीक है। अगर मैं लिखा हुआ है कहीं पे दस परसेंट, तो दस बाई सौ मतलब वन बाई टेन। कहीं पे लिखा हुआ है पाँच परसेंट मतलब पाँच बट्टा सौ, तो बीस से काटेंगे तो वन बाई ट्वेंटी। कहीं पे लिखा हुआ है thirty three one by three percent, तो तैंतीस इंटू तीन कितना होता है निन्यानवे, और एक कितना होगा तो सौ बाई तीन परसेंट, सौ बाई तीन परसेंट मतलब सौ बाई तीन इंटू हंड्रेड, मतलब बाई में हंड्रेड, सौ सौ कट गया तो वन बाई थ्री, ठीक है। तो ऐसा हम इसलिए आपको पढ़ा रहे हैं कि किसी भी क्वेश्चन में मान लीजिए ये वाला लिखा हुआ है तो उसके जगह हम वन बाई थ्री लिख सकते हैं, ठीक है। दोनों का मतलब बराबर है, एक है परसेंटेज में और एक है रेशियो में, इसलिए ये सब आपको याद करना है कि thirty three one by three percent बराबर वन बाई थ्री होता है, इसलिए ये सब चीज़ आपको लिखा जा रहा है। अगर कहीं लिखा हुआ है सोलह टू बाई थ्री परसेंट, ठीक है, तो इसको आप निकालेंगे तो ये आपका आएगा पचास by three percent equal to पचास by three into one by hundred मतलब वन बाई सिक्स। तो कहीं पे अगर सोलह इंटू टू बाई थ्री लिख परसेंट लिखा हुआ है तो वन बाई सिक्स इसका वैल्यू होता है। कहीं पे अगर लिखा है चौदह into two by seven percent, तो जब आप इसको इसी तरह से निकालेंगे तो इसका जो रेशियो आएगा वो आएगा वन बाई सेवन, ठीक है। ये आप निकाल के देख लेंगे, जिस तरह से पहले हम लोगों ने निकाला भी, तो बारह वन बाई टू का मतलब आएगा वैल्यू वन बाई एट, ठीक है। ग्यारह वन बाई नाइन परसेंट का जो वैल्यू आता है वन बाई नाइन आता है, ठीक है।
Nine one by eleven percent का जो वैल्यू आता है, मतलब जो रेशियो आता है वन बाई इलेवन आता है। Eight one by three percent का जो वैल्यू आता है वन बाई बारह आता है, ठीक है। कैसे आता है, सिंपल मान लीजिए इसको निकालना है तो आठ तिया चौबीस एक पच्चीस, पच्चीस बाई तीन परसेंट हुआ तो क्या होगा, पच्चीस बाई तीन इंटू वन बाई हंड्रेड, क्योंकि हंड्रेड से सबको डिवाइड करेंगे क्योंकि परसेंटेज है तो काटेंगे तो पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चौक सौ, तो कितना आ गया एक बटा बारह, तो देखिए आ गया, ठीक है। तो ये आपको याद करना है, एग्जाम में आपको निकालने नहीं बैठना है। अगर ठीक है निकालना भी है तो किस तरह से निकालना है वो मैंने आपको बता दिया, लेकिन इसको ये सब चीज़ को आपको याद कर लेना है, ठीक है, क्योंकि आपको कैलकुलेशन में ये मदद करेगा। अगर कहीं लिखा हुआ है seven one by seven percent तो क्या होगा, पचास by seven into one by hundred करेंगे, ठीक है, तो कितना होगा एक बटा चौदह, ठीक है। अगर लिखा हुआ है कहीं पे six two by three percent तो इसका वैल्यू आता है, रेशियो आता है एक बटा पंद्रह। कहीं पे लिखा हुआ है six one by four percent तो इसका वैल्यू आता है एक बटा सोलह। कहीं पे लिखा हुआ अठारह थ्री बाई फोर परसेंट तो इसका वैल्यू आता है तीन बटा सोलह। कहीं पे लिखा हुआ है thirty seven one by two percent तो इसका रेशियो आता है थ्री बाई एट। तो ये सारा जो चीज़ है वो आपको याद करना है, समझ में आ रहा है कि नहीं। तो ये सारा चीज़ मैं इसलिए आपको लिखा दिया ये सारा, ताकि आप उसको ध्यान से याद कर लीजिए कि हंड्रेड परसेंट का रेशियो वन, फिफ्टी का वन बाई टू, पच्चीस का one by four, twenty percent मतलब one by five, ten percent one by ten, five percent one by twenty, thirty three one by three percent मतलब one by three, sixteen two by three percent मतलब one by six, fourteen two by seven percent मतलब one by seven, twelve one by two percent मतलब one by eight, eleven one by nine percent मतलब one by nine, nine one by eleven percent मतलब one by eleven, eight one by three percent मतलब one by twelve, seven one by seven percent मतलब one by fourteen, six two by three percent मतलब one by fifteen, six one by four percent मतलब one by sixteen, eighteen three by four percent मतलब three by sixteen, seven thirty seven one by two percent मतलब थ्री बाई एटीन। तो हम लोगों ने आपको बता दिया यहाँ पे कि किस तरह से हम लोग परसेंटेज को रेशियो में चेंज करते हैं, ठीक है दोस्तों। अब हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, हम लोग पढ़ेंगे अब, ठीक है। तो ऑलरेडी एक घंटे का लेक्चर हो गया, नेक्स्ट पार्ट में हम लोग पढ़ेंगे। अब हम लोग शुरू करेंगे हम लोग का जो ओरिजिनल टॉपिक है वो रेशियो एंड प्रोपोर्शन, ठीक है। तो उसके पहले आपको एलसीएम का जानकारी होना चाहिए था, मैंने आपको बता दिया। फ्रैक्शन क्या होता है वो बता दिया, रेशियो क्या होता है वो अच्छे से आपको बता दिया, और किस तरह से परसेंटेज को रेशियो में कन्वर्ट करते हैं वो सब आपको बता दिया। तो वो सब अच्छे से याद रखिएगा, नोट बनाइएगा और अच्छे से पढ़ाई कीजिए। सी सेट में मैं प्रॉमिस करता हूँ कि आपको निकालने में कोई भी दिक्कत नहीं होगा, आसानी से। जिस तरह मैं आपको सी जी एस पढ़ा रहा हूँ और उसको निकालने में कोई दिक्कत नहीं होगा, उसी तरह से सी सेट को भी निकालने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। मैं नहीं चाहता कि कोई भी बच्चा संसाधन के अभाव में अच्छा गुणवत्ता क्वालिटी पढ़ाई से वंचित रह जाए, इसीलिए मैं पूरे मन लगा के मेहनत से आपको पढ़ा रहा हूँ, एकदम क्वालिटी कंटेंट। बस आपको मन मन लगा के मेहनत करके पढ़ना है। मैं भगवान से यही कामना करता हूँ कि बस आप मेहनत करते रहिए, मन लगा के फोकस होके आप ज़रूर सफल होंगे। इसी मंगल कामना के साथ इस लेक्चर को यहीं पे एंड करता हूँ दोस्तों, ठीक है। याद रखिएगा, हम लोग का जो सी सेट का लेक्चर होगा, ठीक है, वो वीक में तीन दिन होगा, तीन थ्री डेज होगा, ठीक है। वीक में कितना दिन होगा? तीन डेज होगा और हर लेक्चर वन आवर का होगा। कितने आवर का होगा? वन आवर का। हम लोग का टारगेट है कि जनवरी तक, थर्टी फर्स्ट जनवरी तक आपका सिलेबस पूरा कंप्लीट कर देंगे, पूरा सी सेट का, चाहे वो आपका कंप्रीहेंशन हो, ठीक है, या आपका रीजनिंग हो, या आपका मैथ्स हो, ठीक है, और एकदम अच्छे से कंप्लीट होगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व करके आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। थर्टी फर्स्ट जनवरी से पहले भी ख़त्म हो जाएगा, ठीक है, लेकिन थर्टी फर्स्ट जनवरी तक तो आसान से आसानी से ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। वीक में तीन क्लास होगा, ठीक है, ज़रूरत पड़ेगा तो ये तीन क्लास को और भी बढ़ाएंगे हम लोग, ठीक है, और एक आवर का क्लास होगा। तो कि जो तीन घंटे तीन दिन क्लास होगा एक एक घंटे का, वो कब कब होगा आप लिख लीजिए। मंडे को, ठीक है, टाइम रहेगा nine thirty A M, nine thirty A M को आपका रिकॉर्डेड क्लास हर मंडे को आ जाएगा, एक घंटे का, नाइन थर्टी को, नाइन थर्टी से टेन थर्टी ए एम, ठीक है। ये रिकॉर्डेड होगा, प्लेलिस्ट में आपको अवेलेबल हो जाएगा, सी सेट के नाम से आप देखिएगा जीरो IAS के चैनल पे, तो वहाँ पे आपको अवेलेबल मिलेगा, ठीक है। मंडे को होगा, वेडनेसडे को भी सेम टाइम पे नाइन थर्टी ए एम पे रिकॉर्डेड क्लास आपको मिलेगा, और फ्राइडे मतलब एक दिन छोड़ के आपको नाइन थर्टी ए एम पे क्लास होगा, ठीक है। लेकिन आपका काम क्या है कि भले आपका क्लास तीन दिन हो रहा है, लेकिन जो भी आपको नोट्स दिया जा रहा है, जो भी आप नोट्स बना रहे हैं, उसको आपको डेली रिवाइज करना है आधा घंटा। आपको ज़्यादा टाइम नहीं देना है सी सेट में। डेली अगर आधा घंटा पढ़ेंगे तो आसानी से सी सेट कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देना है। तो तीन दिन क्लास होगा, मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे, वीक में तीन दिन, ठीक है। क्लास जो रिकॉर्डेड आएगा साढ़े नौ बजे से आएगा, ठीक है। जिस तरह से अभी जो मैं रिकॉर्ड क्लास कर रहा हूँ वो आपका कल साढ़े नौ बजे आएगा, तो ज़रूर उसको देखिएगा, अच्छे से समझिएगा। जो भी डाउट है वो पूछिएगा, लेकिन कोई डाउट मुझे नहीं लगता होगा, क्योंकि आपको सब चीज़ बेसिक से समझ में समझाया जा रहा है, ठीक है। तो ज़रूर बताइए ये इनिशिएटिव कैसा लगा दोस्तों। साथ ही साथ मैंने आपको जीएस के लिए ऑलरेडी इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी पढ़ा दिया है, पॉलिटी इसी तरह से अच्छे से पढ़ा दिया है, ठीक है।
साइंस टेक का लेक्चर मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो उसको ज़रूर जल्दी ही आपको मिल जाएगा पंद्रह बीस दिन में। और ज्योग्राफी का मैं क्लास आपके लिए डेली लेके आ रहा हूँ, टाइमिंग है साढ़े सात बजे पीएम रात में, और डेली क्लास आपका चल रहा है रिकॉर्डेड, ठीक है। और बहुत अच्छा क्लास चल रहा है, ठीक है, आप देखिएगा आपको बहुत मज़ा आएगा। तो इन्वायरमेंट इकोलॉजी, ठीक है, तो ज्योग्राफी का जो क्लास है वो साढ़े सात बजे रात में डेली आ रहा है, ज़रूर देखिएगा। मेंस के लिए, ठीक है, ऑलरेडी मैं आपको एथिक्स जो है पढ़ा दिया हूँ, कुछ टॉपिक बचा हुआ है उसको कंप्लीट कर लेंगे। सबका प्लेलिस्ट बना हुआ है, प्लेलिस्ट में जाके देखिए, ठीक है। जो हिस्ट्री पोर्शन है, ठीक है, वो prelims और मेंस दोनों के लिए आपका मैराथन कंप्लीट हो गया है। तो बचा क्या है, पॉलिटी हो गया आपका, हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी चल रहा है, इन्वायरमेंट इकोलॉजी हो गया, बचा साइंस एंड टेक। तो साइंस एंड टेक मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूँ, आपको अगले पंद्रह दिन के बाद साइंस टेक भी कंप्लीट मिलेगा। बहुत मज़ा आएगा साइंस टेक को पढ़ने में, ठीक है, बस ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तो सभी चीज़ क्वालिटी कंटेंट आपको प्रोवाइड किया जा रहा है दोस्तों जीरो IAS चैनल पे, आप अच्छे से मन लगा के फोकस होकर पढ़ाई कीजिए, ठीक है। और जो नेक्स्ट जो इन्वायरमेंट जो इकोनॉमी है, ठीक है, 2023 prelims के लिए हमने पढ़ाया था मृणाल सर का इकोनॉमी, ठीक है, तो उसको ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इकोनॉमी में स्टैटिक पोर्शन तो वही रहेगा, ज़्यादा चेंज नहीं होगा। जो करंट अफेयर होगा उसको हम बाद में अपडेट कर देंगे। तो जो मृणाल सर का इकोनॉमी पढ़ाया गया था prelims 2023 के लिए, वो आपका 2024 prelims में काम आ जाएगा, ठीक है। उसमें कुछ अगर अपडेट होगा तो हम आपको बाद में कर देंगे, ठीक। तो सारा चीज़ आपको एक प्लेटफॉर्म पे जीरो IAS चैनल पे प्रोवाइड करवाया जा रहा है, ज़रूर देखिए, आपके लिए बहुत फ़ायदा करेगा और आपको prelims निकालने में कोई भी दिक्कत नहीं होगा। और मेंस का भी तैयारी हम साथ साथ कर रहे हैं तो मेंस में भी कोई दिक्कत नहीं होगा, और csat तो हम कर ही रहे हैं, ठीक है। तो इसी उम्मीद और आशा के साथ कि आप मन लगा के अच्छे से फोकस होकर पढ़ाई करेंगे। आप खुश रहिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए, खाइए पीजिए और पूरा फोकस होकर पढ़ाई कीजिए, ब्रह्मचर्य में रहिए, ठीक है। याद रखिएगा आपका जो आचार आचरण अच्छा होना चाहिए, विचार मन में अच्छे अच्छे विचार लाइए, पढ़ाई के बारे में उल्टा पुल्टा कोई विचार नहीं चलना चाहिए। और आपका आहार खान पान आपका अच्छा होना चाहिए। सिर्फ शरीर पे ध्यान आपको नहीं देना है कि शरीर का आहार बढ़िया हो, अच्छा पोषण जाए, बल्कि जो आपका मन का आहार क्या है, अच्छे विचार, वो भी रहना चाहिए। किसी भी माँ बहन को गलत दिशा से नज़र से मत देखिए, आप पढ़ाई पे फोकस कीजिए और डेडिकेशन के साथ पढ़िए। यूपीएससी कोई बच्चों का खेल नहीं है कि आप मौज मस्ती करके पढ़ाई करेंगे और आसानी से निकल जाएगा। आपको दिन रात एक करके पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। बहुत कंपटीशन है, ठीक है। हर साल सोचिए मात्र जो है एक हज़ार के आसपास सीट आता है, बच्चे एग्ज़ाम देते हैं छः लाख, ठीक है, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार, दस हज़ार लाख, पाँच से छः लाख। अब जोड़ लीजिए, छः, एक हज़ार सीट के लिए छः लाख बच्चे एग्ज़ाम दे रहे हैं, ठीक है। इसका हम आपको डरा नहीं रहे हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि छः लाख बच्चे पढ़ ही रहे हैं, क्योंकि prelims का जो कट ऑफ जाता है, ठीक है, वो आपका नब्बे से सौ के बीच में जा रहा है। फिर भी मात्र दस हज़ार बच्चे ऐसे हैं, दस से बारह हज़ार, ठीक है, जो इस एग्ज़ाम को, prelims को क्वालिफाई कर रहे हैं। बाकी छः हज़ार, छः लाख में पाँच लाख नब्बे हज़ार बच्चे तो सिर्फ भीड़ हैं, ठीक है, जो तो एग्ज़ाम नब्बे सौ नंबर ला ही नहीं पा रहे हैं। इसका मतलब एग्ज़ाम टफ नहीं है, बस आप पे डिमांड कर रहा है कि आप focus plus dedication plus hard work के साथ पढ़ते रहिए, ठीक है, और अपने लाइफ में डिसिप्लिन लाएं। ये नहीं कि आज पढ़ें तो कल नहीं, कल पढ़ें तो परसों नहीं। डेली अगर आपको जितना भी समय मिल रहा है, आठ घंटा, दस घंटा, बारह घंटा, तेरह घंटा, चौदह घंटा, पंद्रह घंटा, जितना भी आपको समय मिल रहा है, आप इफेक्टिवली उसका यूटिलाइज़ कीजिए पढ़ाई के लिए। जितना पढ़ेंगे, मेहनत करेंगे, उतना लाइफ में आगे जाएंगे और एग्ज़ाम निकालने में उतना आसानी होगा, ठीक है। तो आशा करते हैं कि मेरी बातों को आप ध्यान से सुने रहें, पढ़ रहे हैं और उस पर फोकस करेंगे, ठीक है। अपना ख्याल रखिए दोस्तों। Good, good night, take care, bye bye.